जावा सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको Half-Diamond Pattern प्रिंट करके दिखाऊंगा कि जावा में कैसे आप Half-Diamond Pattern को ड्रॉ कर सकते हैं और इसका एक एक लाइन ड्राई रन करके भी समझाऊंगा कि ये प्रिंट कैसे हो रहा है। तो चलिए हम अब क्या कर रहे हैं, प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट। सबसे पहले हमने सिंपल सा एक ए नाम का क्लास बना लिया और ये हो गया हमारा मेन मेथड। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे वेरिएबल बनाना है। तो आज हम Half-Diamond Pattern प्रिंट कर रहे हैं, तो इस पैटर्न को प्रिंट करने के लिए हमारे पास दो वेरिएबल होना चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इंटीजर टाइप का आई और जे नाम का दो वेरिएबल यहाँ पे बना रहा हूँ। आई वेरिएबल का यूज़ हम किस लिए करेंगे, आई वेरिएबल का यूज़ हम आउटर लूप में करेंगे, जे वेरिएबल का यूज़ हम इनर लूप में करेंगे। तो इस Half-Diamond को प्रिंट करने के लिए नेस्टेड फॉर लूप हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले नेस्टेड फॉर लूप का सिंटैक्स क्या होता है उसे मैं डिज़ाइन करके यहाँ पे लिख देता हूँ। ये होता है सिंटैक्स, एक फॉर लूप के अंदर दूसरा फॉर लूप। अभी मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला था, इस आई वेरिएबल का यूज़ हम आउटर लूप में करेंगे, मतलब यहाँ पे। तो चलिए कर देते हैं। आई का वैल्यू वन से स्टार्ट करेंगे, I less than equal five, क्योंकि मैं चाहता हूँ आई का वैल्यू फाइव तक जाए और फाइव रोज़ में मुझे स्टार प्रिंट में मिले। उसके बाद आई की वैल्यू बढ़ेगी। अब यहाँ पे इनर वाले लूप में जे वेरिएबल का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी भी कंडीशन देंगे, जे का वैल्यू वन से ही स्टार्ट होगा, लेकिन ये जाएगा लेस देन इक्वल आई तक और J plus plus. Less than equal I लिखे हैं तो इससे क्या होगा कि ट्रायंगल के शेप में हमारा ड्रॉ होगा पैटर्न। अगर इस जे वाले लूप का कंडीशन ट्रू होता है तब क्या होगा, तब यहाँ पे मैं एक स्टेटमेंट लिखने जा रहा हूँ, system dot out dot print, और स्टार पैटर्न मुझे प्रिंट करना है तो यहाँ पे स्टार कर दूंगा और मैं चाहता हूँ सारे स्टार स्पेस में प्रिंट हो, एक स्पेस भी मैंने दे दिया। और मान लो इसका कंडीशन फॉल्स हो जाता है तब क्या होगा, तब यहाँ पे आई वाले लूप का स्टेटमेंट मैं लिख रहा हूँ system dot out dot print L N, ये न्यू लाइन का स्टेटमेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले हम अपना इतना जो काम हमने किया है सेव कर लेते हैं और आपको इतने का रिजल्ट दिखाते हैं कि इतने में हमें कितना रिजल्ट मिल रहा है, ठीक है। हमने एंटर कर दिया, प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अब इसे रन करने के लिए जावा और क्लास का नेम। तो यहाँ पे देखो गाइस, हमने जो काम किया है ना अभी तक, तो इतना हमें पैटर्न प्रिंट में मिल रहा है, तो हमने ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट काम कर दिया है। अब हमें क्या करना है, फोर्टी परसेंट काम करना है, तो वो काम हम नीचे साइड में करेंगे, यानी यहाँ पे। तो उसके लिए क्या करेंगे, सेम लॉजिक को यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे मैंने पेस्ट करा। तो अभी मुझे नीचे साइड में स्टार प्रिंट कराने हैं, तो नीचे साइड में प्रिंट कराने के लिए इस लूप को हम उल्टा घुमा देंगे। मैं चाहता हूँ ये लूप फोर टाइम्स चले, ग्रेटर देन इक्वल आई और जे माइनस माइनस होगा क्योंकि रिवर्स ऑर्डर में जा रहा, और इसको भी फोर टाइम ही चलाएंगे क्योंकि मुझे टोटल नाइन रोज में स्टार पैटर्न प्रिंट में चाहिए। तो पांच रो में तो यही प्रिंट करा देगा, चार रो में ये प्रिंट कराएगा। चार और पाँच को ऐड करिए कितना होता है, नौ होता है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं कि इतना काम करने के बाद क्या आउटपुट आ रहा। तो यहाँ पे देखो गाइस, हमारा एकदम स्टैंडर्ड वे में half diamond pattern प्रिंट हो चुका है। तो इसको ड्रॉ करने का एक और तरीका है, वो क्या है, आप क्या करो सिक्सटी परसेंट का काम यहाँ पे कर दो और फोर्टी परसेंट का काम आप यहाँ पे कर दो। तो अभी फोर्टी परसेंट वाला काम यहाँ पे डन होगा, सिक्सटी परसेंट वाला काम यहाँ पे डन होगा, क्योंकि ये वाला अभी लूप एक बार ज़्यादा चल रहा है नीचे वाला पोर्शन का। तो इसका भी आउटपुट देखिएगा सेम टू सेम प्रिंट होगा। तो देखो यहाँ पे प्रिंट हो चुका है। तो अभी ऊपर वाले पोर्शन का इतना ही रिजल्ट है, ठीक है, ये जो आपको व्हाइट कलर में दिख रहा है, और ये जो नीचे वाला पोर्शन आपको दिख रहा है, इस नीचे वाले पोर्शन का इतना वर्क है, ये वाला चीज। तो अभी चलो ड्राई रन करके बता देता हूँ ये काम कैसे कर रहा। सबसे पहले देखो आई का वैल्यू वन है, यहाँ पे लिख देता हूँ I equal one. Condition देखो क्या one less than equal four है, कंडीशन ट्रू है। तो अभी क्या होगा, यहाँ पे भी कंडीशन देखेगा, जे का वैल्यू वन है, one less than equal one है क्या, कंडीशन ट्रू। तो अभी एक स्टार प्रिंट हुआ, उसके बाद जे का वैल्यू बढ़ा, ये हो गया टू। कंडीशन देखेगा क्या two less than equal one है, कंडीशन फॉल्स हो गया। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ, अभी क्या होगा, एल एन चलेगा, न्यू लाइन का स्टेटमेंट, फिर आई का वैल्यू बढ़ेगा, अभी आई का वैल्यू हो जाएगा टू। तो कंडीशन देखो क्या two less than equal four है, कंडीशन अभी भी ट्रू है। फिर क्या होगा, जे का वैल्यू तो अभी भी वन ही है, तो one less than equal to condition true, एक स्टार प्रिंट हुआ, जे का वैल्यू बढ़ा, ये हो गया two, two less than equal to condition फिर ट्रू, फिर एक और स्टार प्रिंट हुआ, फिर जे का वैल्यू जब थ्री होगा ना तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि जब आई का वैल्यू एक रहेगा तो ये वाला लूप एक बार चलेगा, जब आई का वैल्यू दो हो जाएगा तो ये वाला लूप अपने आप दो बार चलेगा। तो इसी तरह जब आई का वैल्यू पाँच रहेगा ना तो ये वाला लूप अपने आप पाँच बार चलेगा। तभी तो देखो गाइस यहाँ पे पाँच स्टार प्रिंट हो रहा है एक लाइन में, ठीक है। अगर आई का वैल्यू यहाँ पे चार है, मान लो यहाँ पे ये चार है, तो ये चार बार चलेगा, तभी तो अपना ये वाला लाइन में चार स्टार प्रिंट हुआ है। तो इस तरह से ये वाला पैटर्न का लॉजिक काम कर रहा है। उम्मीद करते हैं आपको ड्राई रन समझ में आ गया होगा। अगर सच में समझ में आ गया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE कर दीजिए।